2017 question 6A, differentiate with examples between a pictogram and histogram. Pictogram वो चीज़ होती है, pictogram is a graph shows picture and symbols to show frequency. इसमें हम लोग पिक्चर्स और सिंबल्स को फ्रीक्वेंसी शो करने के लिए लगाते हैं, लेकिन इसमें ज़रूरी नहीं जितनी पिक्चर्स शो किए जाएं तो उतने ही उसमें डाटा मौजूद हो। सबसे पहले हमें जैसे कि की बनानी पड़ती है। से फॉर एग्जांपल मैं कह देता हूँ कि 10,000 buses is equal to एक बस बना के दिखा देता हूँ। अब मैं ये बता देता हूँ कि से फॉर एग्जांपल पूरा डाटा आता है और उसके बाद मैं एक ग्राफ ऐसे बना देता हूँ 2008, 2009, 2010, 2011। इसमें मैंने दो बसेस बना दी, इसमें तीन बना दी, इसमें चार और इसमें पांच। जब मैं यहाँ पे की दे चुका हूँ कि 10,000 buses is equal to 1 this, इसका मतलब जहां जहां एक ये नजर आएगा इसका मतलब है 10,000 बसेस की बात हो रही है। तो 2008 में एक और दो, इसका मतलब 10,000 प्लस 10,000, 20,000 बसेस 2008 में थी, 1 2 3 30,000 2009 में थी, 1 2 3 4 40,000 2010 में थी और 2011 में 1 2 3 4 5, पांच बसेस का मतलब दस हजार हर बस के 50,000 2011 में थी। ये इसकी एग्जाम्पल है। Histogram, histogram vertical bar graph that shows the frequency and number of objects in a graph. अच्छा, बार ग्राफ और हिस्टोग्राम में क्या फर्क है? बार चार्ट जो होता है वो हमें डिस्क्रीट डाटा मतलब काउंटेबल डाटा उसके बारे में बताता है, और ये हम लोग हिस्टोग्राम वहां बनाते हैं जहां पे कंटिन्यूअस डाटा हो या ग्रुप डाटा हमारे पास मौजूद हो। अच्छा, इसके अंदर एक खास बात है कि नो स्पेस बिटवीन कॉलम्स, इसके बीच में जो कॉलम्स हम लोग बना रहे होते हैं इसमें कोई स्पेस नहीं एग्जिस्ट करता, और फ्रीक्वेंसी वाई एक्सिस पे लिखते हैं, जैसे यहाँ पे ये वाई एक्सिस है इस पे फ्रीक्वेंसी लिखेंगे और एक्स एक्सिस पे नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स जैसे एज ऑफ पीपल वगैरह। अच्छा, एग्जाम्पल ले लेते हैं कि एग्जाम्पल 0 से 10, 10 से 20 एज है, 20 से 30 एज है, 30 से 40 एंड सो ऑन। ठीक है, मैं बोलता हूँ कि और यहीं पे वापस नंबर ऑफ पीपल यहाँ थे 50, 100, 150, 200, 200। ठीक है, मैं कहता हूँ नंबर ऑफ पीपल एज जो ज़ीरो से लेके टेन तक जिनकी एज थी वो पचास लोग मौजूद थे, मतलब इस तरह। टेन टू ट्वेंटी जिनकी एज थी वो एक सौ पचास लोग मौजूद थे। अब मैं क्या कंटिन्यूअसली कोई गैप नहीं दूंगा इन चार्ट के बीच में, ठीक है। उसके बाद मैं कह देता हूँ कि जिनकी ट्वेंटी टू थर्टी एज थी वो सौ लोग थे, सौ लोग। फिर अगेन यहाँ पे वाई एक्सिस पे दूंगा टेन हंड्रेड और थर्टी पीपल। उसके बाद कह देता हूँ कि थर्टी टू फोर्टी जिनकी एज थी उनकी उन, वो दो सौ लोग। इस तरह ये एग्जाम्पल हो जाती है, हमारे पास कोई बीच में गैप एग्जिस्ट नहीं करता, एक कंटिन्यूस साइकिल है। तो I hope चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। Thank you.